नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलाम अलेकुम और वेलकम टू नई सुभा ओडियो लाइबरी इंग्लिश लानिंग टिटोरियल्स फॉर फार्मडेशन कोर्स मेरा नाम है सबागजाली और आज के लेसन में हम सीखेंगे त्री लेटर वर्ड्स वैसे ही होते हैं कि जैसे टू लेटर वर्ड्स होते हैं क्यूंकि टू लेटर वर्ड्स दो अल्फबेट से मिलकर बनते हैं जबके ट्री लेटर वर्ड्स में हमारे पास तीन लेटर्स यानि तीन हुरूफे तहजी होते हैं सो आईए सीखते हैं सबसे पहला हमारा word है to अब जब हम इसको three letter word बनाएंगे तो ये बन जाएगा to हमारा दूसरा लफ्स है is इस से बनेगा his हमारा तीसरा लफ्स है ही ह-e ही ह से पहले मिलाया s बना she s-h-e she इसी तरहां से hot h-o-t hot p-o-t pot t-o-p top i-t it में मिलाया f so f-i-t fit i-t it में मिलाया h so बना h-i-t hit इसी तरह के दीगर अलफाज सलाश करके आप भी three letter words बना सकते हैं इसी के साथ ही हमारा आज का lesson खतम हुआ मिलेंगे अगले lesson में तब तक के लिए अला हाफिस ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए comment कीजिए या description में दिए गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए कि अपनी तक के लिए पारा के लिए इस्तमाल की तब चारा आज की जरा के राए रद्माल